पच्चीस हजार के करीब की प्राइसिंग में अभी रिसेंटली काफी सारे फोन लॉन्च हुए हैं, जिसके नथिंग फोन 2A और ये Realme 12 Pro। लेकिन आज जिस फोन की हम बात करने वाले हैं वो है OnePlus Nord CE 4, जो कि इस प्राइसिंग में शायद सबसे बेस्ट फोन होने वाला है। वैसे आज इस वीडियो में इस फोन के 40 से ज्यादा features और इस फोन का एक फुल review करने वाले हैं, तो अगर आप इस फोन में इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर इसका सबसे ज्यादा अच्छा लगा। सबसे पहले डिस्प्ले की बात करें तो ये फोन 6.7 इंचेस के full HD plus AMOLED display के साथ आता है। ये एक 10 बिट डिस्प्ले है, ब्राइटनेस बढ़िया है, बेजल्स अगर आप देखेंगे तो ऑल अराउंड ऑलमोस्ट सिमेट्रिकल आपको दिए गए हैं और एक इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी इसके अंदर आपको मिल जाता है। डिस्प्ले पे कुछ भी आप प्ले करते हैं उसको और बढ़िया दिखाने के लिए सेटिंग्स में डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर आपको ब्राइट HDR video mode दिया गया है। अगर आप HDR videos play कर रहे हैं तो ब्राइटनेस काफी ज्यादा हो जाएगा और आपको बढ़िया एक्सपीरियंस मिलेगा। इस फोन में बाय डिफॉल्ट आपको ये वाला वॉलपेपर सेट करके दिया गया है, लेकिन काफी अच्छे लाइव वॉलपेपर्स भी हैं। अगर आप वॉलपेपर्स के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर ये सब जो ऑप्शंस आपको दिख रही हैं ये सब लाइव वॉलपेपर्स हैं और एक्चुअली काफी अच्छे लगते हैं अगर आप यूज करेंगे तो। बहुत बढ़िया AOD customization भी आपको मिल जाएगा। वैसे बाय डिफॉल्ट डिसेबल है, सेटिंग्स में वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर AOD के अंदर जाएंगे, यहां से आप इसको इनेबल कर पाएंगे। उसके बाद यहां पर बहुत सारे डिफरेंट ऑप्शंस हैं, कुछ नए ऑप्शंस भी हैं जिसके कार्बन फुटप्रिंट और होमलैंड करके आपको नए ऑप्शंस दिए गए हैं। मुझे यहाँ पर सबसे बढ़िया बिट इमोजी और ओ इमोजी जैसे ऑप्शंस लगते हैं। अगर आप ये सब यूज करते हैं तो लॉक स्क्रीन के ऊपर इस तरीके के बहुत ही बढ़िया इफेक्ट्स आपको मिल जाते हैं। इस फोन में वैसे तो भर भर के features दे रखे हैं, लेकिन सबसे पहले आपको टॉप 10 features बताता हूं जो कि इस फोन में आपको जरूर से यूज करने चाहिए। सबसे पहला स्पेशल फीचर आपको बताना चाहूंगा नोटिफिकेशन हाइडिंग का। सेटिंग्स में नोटिफिकेशंस के अंदर अगर आप जाएंगे तो मोर सेटिंग्स के अंदर आपको स्मार्ट नोटिफिकेशन हाइडिंग का फीचर दिया गया है। इसको अगर आप एनेबल करते हैं तो फोन आपकी नोटिफिकेशंस तभी शो करता है जब आपका फेस आपके फोन के सामने है। अगर आपका फोन किसी दोस्त के पास है या फिर किसी भी और इंसान के पास है तो आपका फोन ऑटोमेटिकली आपकी नोटिफिकेशंस को हाइड कर देगा। नोटिफिकेशंस के अंदर ही एक और बहुत ही बढ़िया फीचर आपको स्मार्ट सजेशंस का दे दिया गया है। अगर आप कुछ ऑर्डर करते हैं, मान लीजिए आपने जोमेटो या स्विगी से कुछ फूड ऑर्डर किया है, तो आपको लाइव स्टेटस लॉक स्क्रीन के ऊपर शो होता रहेगा। मतलब कि कितने टाइम में आपका खाना आने वाला है उसको देखने के लिए आपको ऐप को ओपन नहीं करना पड़ेगा, डायरेक्टली लॉक स्क्रीन के ऊपर ही शो होता रहेगा। अगर आपको शॉर्टकट्स पसंद है तो एक सबसे बढ़िया शॉर्टकट जो इस फोन में आपको मिलता है, Special Features के अंदर आपको क्विक लॉन्च का ऑप्शन दिया गया है। इसको बस आप एनेबल कर दीजिए और यहाँ पर 5 शॉर्टकट्स को सेटअप कर दीजिए। उसके बाद आप जब भी अनलॉक करने के लिए फिंगरप्रिंट सेंसर को यूज करते हैं तो आपको उसको टैप करके रखना है और वो सारे शॉर्टकट्स आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे। जो भी आपको आपको यूज करना है इस तरीके से बस स्वाइप कर दीजिए। इस फोन का फोटोज ऐप भी नए features के साथ आता है। अगर आपने कोई भी फोटो कैप्चर किया है उसमें से आपको अपना कटआउट बनाना है तो बस इस तरीके से लॉन्ग टैप कीजिए और आपका कटआउट फोन ऑटोमेटिकली बना के आपको दे देगा। और इस कटआउट को आप यहाँ से कॉपी कर सकते हैं या फिर सेव कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली शेयर भी कर सकते हैं। फोटोज ऐप के अंदर अब आपको इरेजर का ऑप्शन भी मिल गया है। किसी भी फोटो को अगर आप एडिट करते हैं तो यहाँ पर राइट साइड स्क्रॉल करके आपको रिमूवर का ऑप्शन मिलेगा, इसको आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद जिस भी ऑब्जेक्ट को आपको रिमूव करना है उसके ऊपर इस तरीके से आप शेड कर दीजिए और फोन ऑटोमेटिकली एआई की मदद से उस ऑब्जेक्ट को आपकी फोटो में से गायब कर देगा। इस फोन में आपको स्मार्ट साइड बार का ऑप्शन भी मिलता है, हालांकि बाय डिफॉल्ट वो भी डिसेबल है। तो सेटिंग्स में Special Features के अंदर अगर आप जाएंगे तो यहां से आप इसको एनेबल कर सकते हैं। और इसके अंदर अब आपको फाइल डॉक और रिसेंट फाइल्स जैसे ऑप्शंस भी मिल गए हैं। अगर आपको किसी फाइल को सेव करके रखना है, जैसे कि आपने कोई कटआउट बनाया तो डायरेक्टली इसको यहां पर सेव कर दीजिए, वो सब चीजों के लिए भी इसको यूज कर सकते हैं। फ्लोटिंग विंडोज अगर आप यूज करते हैं तो उसका ऑप्शन भी इस फोन में आपको दिया गया है। आपको बस रिसेंट्स में जाके यहां से फ्लोटिंग विंडो को एनेबल कर देना है और इस तरीके से आप ऐप को मिनिमाइज्ड वर्जन में देख सकते हैं। एक हाथ से अगर आप फोन को यूज कर रहे हैं तो यूसेज को आसान बनाने के लिए एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन आपको यहाँ पर होम स्क्रीन सेटिंग्स में मिलेगा, आइकन पुल डाउन जेस्चर का। इसको आपको यहाँ से एनेबल कर देना है। उसके बाद जब भी आप एज से इस तरीके से स्वाइप करेंगे तो सारी ऐप्स आपकी नीचे आ जाएंगी, जिस भी ऐप को आपको ओपन करना था इस तरीके से उसके ऊपर ड्रॉप कर दीजिए। एक बहुत ही यूजफुल फीचर जो मुझे बहुत ही बढ़िया लगता है, सेटिंग्स में डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर आपको अडेप्टिव स्लीप का मिल जाता है। बेसिकली अगर आप चाहते हैं कि अगर आप फोन की तरफ देख रहे हैं तो फोन का डिस्प्ले बंद नहीं हो, इवन अगर आप कुछ टाइम के लिए फोन को टच नहीं करते हैं, जिसके अगर आप कुछ रीडिंग कर रहे हैं या फोटोज देख रहे हैं तो ये अडेप्टिव स्लीप का फीचर आप यूज कर सकते हैं। एक और बहुत ही यूनिक फीचर आपको इस फोन में दिया गया है, सेटिंग्स में साउंड एंड वाइब्रेशन में अगर आप नीचे जाएंगे तो आपको होलो ऑडियो का फीचर मिलेगा। इसको एनेबल करके आप अपनी डिफरेंट डिफरेंट ऑडियोज को सेटअप कर सकते हैं कि आपको किस तरफ से उनको सुनना है। अगर आप ईयरफोन्स यूज कर रहे हैं तो मान लीजिए आप सेटअप कर दीजिए कि नोटिफिकेशंस आपको आगे की तरफ से सुनाई दे, म्यूजिक आपका आपको बैकग्राउंड की तरफ से सुनाई दे और थ्री डी में पूरा लेफ्ट राइट से आप कहीं से भी कोई भी म्यूजिक प्ले करके सुन सकते हैं। अब यूआई की बात करें तो इस फोन में आपको out of the box Android 14 मिल जाएगा। Oxygen OS 14 के साथ आता है। काफी हद तक क्लीन एक्सपीरियंस बोलूंगा। सिर्फ 3-4 ऐप्स हैं जो कि आपको ब्लोटवेयर ऐप्स यहाँ पर मिलती हैं, लेकिन उनको भी आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं और काफी स्मूथ एक्सपीरियंस है। हैप्टिक्स भी काफी अच्छे हैं। ओवरऑल यूआई को यूज करने में काफी मजा आएगा। सेटिंग्स में अगर आप वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर आपको एज लाइटिंग का ऑप्शन दिया गया है। जब भी आपका फोन लॉक्ड है और कोई नोटिफिकेशन आता है तो इस तरीके का लाइटिंग इफेक्ट आप एनेबल कर सकते हैं। यहाँ पर ही आपको फिंगरप्रिंट एनिमेशन को भी चेंज करने का ऑप्शन मिलता है, क्योंकि यहाँ पर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है तो जब भी आप यूज करते हैं तो कैसा एनिमेशन आता है वो आप यहां से सेलेक्ट कर सकते हैं। होम स्क्रीन के लिए एक बहुत ही बढ़िया कस्टमाइजेशन, अगर आपने कोई भी फोल्डर क्रिएट किया है उसको आप इस फोन में एनलार्ज कर सकते हैं। बेसिकली 8 ऐप्स को आप डायरेक्टली एक्सेस कर पाते हैं जल्दी से, और बाकी पूरा फोल्डर अगर आपको ओपन करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। बहुत सारे जेस्चर्स का सपोर्ट भी इस फोन में आपको मिल जाता है। सेटिंग्स में अगर आप एडिशनल सेटिंग्स के अंदर जेस्चर्स एंड मोशंस के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर आपको स्क्रीन ऑफ जेस्चर्स का ऑप्शन मिल जाएगा। जब आपका फोन बंद है तो कुछ ड्रॉ करके आप कोई एक्शन परफॉर्म कर सकते हैं, ऐप ओपन कर सकते हैं या फिर म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं। ऐसे ही बहुत सारे मोशन जेस्चर्स भी यहाँ पर दिए गए हैं। OnePlus के फोन्स का एक ऐसा फीचर जो कि बहुत सारे लोगों को पसंद आता है, Special Features के अंदर आपको जेन स्पेस का ऑप्शन भी दिया गया है। बेसिकली अगर आप कुछ टाइम के लिए फोकस मोड यूज करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आप डिस्ट्रैक्ट नहीं हो फोन से, फोन को यूज नहीं करें या फिर किसी भी और चीज में डिस्ट्रैक्ट नहीं हो, तो यहां से आप फोकस मोड यूज कर सकते हैं और बहुत सारे बैकग्राउंड साउंड्स भी प्ले कर सकते हैं। ऐप क्लोनर या डुअल ऐप्स का ऑप्शन भी आपको दिया गया है। सेटिंग्स में ऐप्स के अंदर आपको ऐप क्लोनर का ऑप्शन मिलेगा। अभी के लिए मैंने कोई भी Social Media ऐप्स इंस्टॉल नहीं कर रखे हैं, लेकिन जैसे ही आप इंस्टॉल करेंगे तो एक ही ऐप के दो अकाउंट्स यूज करने के लिए आप उसको क्लोन यहां से कर पाएंगे। अगेन एक हाथ से फोन को यूज करने को आसान बनाने के लिए आपको सेटिंग्स में एडिशनल सेटिंग्स के अंदर वन हैंडेड मोड भी दिया गया है। इसको अगर आप एनेबल करेंगे तो ये नया वाला ऑप्शन है जिसके आईफोन में एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन होता है, ये वैसा वाला ऑप्शन है। पूरी की पूरी स्क्रीन इस तरीके से नीचे आ जाती है। इस फोन की साउंड क्वालिटी भी मुझे बहुत ज्यादा बढ़िया लगी। डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिलते हैं, ऊपर की तरफ भी एक डेडिकेटेड स्पीकर आपको दिया गया है। साउंड काफी लाउड भी है और काफी अच्छी क्वालिटी के साथ भी आता है। साउंड को आप थोड़ा बहुत अपने हिसाब से कस्टमाइज भी कर सकते हैं। सेटिंग्स में साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर नीचे आपको ओ रियलिटी ऑडियो का ऑप्शन दिया गया है। बेसिकली यहाँ पर कुछ प्रीसेट्स हैं जिनको चूज करके आप म्यूजिक को थोड़ा कस्टमाइज कर सकते हैं। साउंड के रिगार्डिंग एक और बहुत बढ़िया फीचर जो मुझे लगता है, अगर आप नोटिफिकेशन टोन के अंदर जाते हैं तो आपको डायनेमिक टोन्स का ऑप्शन दिया गया है। हर बार जब एक नोटिफिकेशन आता है तो आप इस तरीके का डायनेमिक टोन भी सेटअप कर सकते हैं, जो कि हर बार सेम नहीं लगेगा, आपको थोड़ा बहुत डिफरेंट फील करवाएगा। परफॉर्मेंस के मामले में तो ये फोन एक नंबर है, मतलब इस प्राइस में शायद इससे बेहतर परफॉर्मेंस आपको किसी फोन में नहीं मिलेगा। इसमें आपको स्नैपड्रैगन सेवन जेन थ्री मिलता है। एंटूटू स्कोर की बात करें तो लगभग साढ़े आठ लाख तक चला जाता है। बीजीएमआई की बात करूं तो स्मूथ एक्सट्रीम के साथ एचडीआर एक्सट्रीम का भी ऑप्शन है। गेम प्ले भी मैंने करके देखा, काफी स्मूथ आता है, लेकिन अगर स्मूथ 90 एफपीएस का ऑप्शन मिल जाए अपडेट के साथ तो मजा आ जाएगा। वैसे गेमिंग अगर आप करेंगे इस फोन के ऊपर तो इस तरीके का गेमिंग असिस्टेंट भी आपको मिल जाएगा, जिसके अंदर से आप प्रो गेमर मोड को एनेबल कर सकते हैं। और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं यहाँ पर आपके गेमिंग एक्सपीरियंस को और बेटर करने के लिए, जैसे कि वॉइस चेंजर का ऑप्शन आप यूज कर सकते हैं, या फिर अगर आपको सिस्टम स्टैट्स देखने हैं स्क्रीन के ऊपर कितना एफपीएस आ रहा है वो सब भी आप देख सकते हैं। इवन बैटरी के मामले में OnePlus ने बहुत बढ़िया काम किया है। यहाँ पर इस फोन में आपको 5500 mAh की बड़ी बैटरी दे रखी है और साथ में 100 वोल्ट का चार्जर आपको बॉक्स के अंदर ही मिलेगा।
तो बैटरी ज़्यादा भी चलेगी और फास्ट चार्ज भी बहुत जल्दी से आप कर पाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि लॉन्ग टर्म में आपके फ़ोन की बैटरी ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करे तो सेटिंग्स में बैटरी के अंदर आपको बैटरी हेल्थ का एक ऑप्शन दिया गया है। इसके अंदर आप स्मार्ट चार्जिंग को एनेबल कर सकते हैं ताकि फ़ोन आपके पैटर्न्स को सीख ले कि आप फ़ोन को कब चार्जिंग पे लगाते हैं, कितना टाइम लगाते हैं, और अगर आप ओवरनाइट चार्जिंग पे लगाते हैं तो फ़ोन धीरे-धीरे चार्ज होगा, फास्ट चार्ज नहीं होगा, ताकि आपको बेहतर बैटरी लाइफ मिल पाए। एक और बढ़िया ऑप्शन आपको स्मार्ट रैपिड चार्जिंग का भी दिया गया है। फोन अपने आप डिटेक्ट करता है एआई की मदद से कि कब आपको फास्ट चार्ज की जरूरत होगी और उस टाइम के ऊपर फोन फास्टेस्ट स्पीड के साथ चार्ज होगा, ताकि आपको जब जल्दी चार्जिंग चाहिए तब फोन जल्दी चार्ज हो जाए। नेटवर्क की बात करूं तो वहां पर भी मुझे कोई इश्यूज नहीं मिले। वैसे तो एक 5G phone है, 5G अगर आप यूज करते हैं तो बढ़िया एक्सपीरियंस आता है। एयरटेल और जियो के साथ मैंने ट्राई किया है, लेकिन अगर आप 4G भी यूज करेंगे तो 4G plus carrier aggregation बहुत स्टेबल तरीके से चलता है, तो 4G में भी अच्छी कनेक्टिविटी मिलती है। नेटवर्क स्पीड को और बेटर करने के लिए सेटिंग्स में वाईफाई के अंदर, वाईफाई असिस्टेंट के अंदर आपको डुअल चैनल नेटवर्क एक्सेलरेशन का ऑप्शन मिल जाता है। बेसिकली वाईफाई और मोबाइल डाटा दोनों को एक साथ यूज करके आप फास्ट इंटरनेट यूज कर सकते हैं और अगर किसी टाइम पर एक नहीं चल रहा तो इंटरनेट आपका डिस्कनेक्ट भी नहीं होगा। वाईफाई टेथरिंग का ऑप्शन भी आपको मिल जाता है, मतलब कि जब आपका वाईफाई ऑन है, अगर आप हॉटस्पॉट को ऑन करेंगे तो आपका वाईफाई बंद नहीं होगा, बल्कि इस हॉटस्पॉट की मदद से आप अपने वाईफाई को आगे शेयर कर सकते हैं। सिक्योरिटी से रिलेटेड भी बहुत बढ़िया features आपको मिल जाते हैं। सेटिंग्स में सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में अगर आप जाएंगे तो आपको यहाँ पर app lock, hide apps, private safe जैसे सारे ऑप्शंस दिए गए हैं। इन सब चीजों को यूज करने के लिए आपको कोई भी थर्ड पार्टी ऐप को यूज नहीं करना पड़ेगा। फाइनली अगर कैमरास की बात करूं, वहां पर एक चीज है, स्पेसिफिकेशंस जब आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि शायद थोड़ा और इंप्रूवमेंट हो सकता था प्राइस के हिसाब से। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है, साथ में एक अल्ट्रा वाइड कैमरा है 8 मेगापिक्सल का, जो कि थोड़ा और बेहतर हो सकता था, और एक टेलीफोटो लेंस भी हो सकता था यहाँ पे, जो कि मिसिंग है। फ्रंट कैमरा यहाँ पर 16 मेगापिक्सल का है। कुछ कैमरा सैंपल्स भी आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ साथ में ही, तो आप देख सकते हैं कि कैसी क्वालिटी मिल रही है। फ्रंट कैमरा की क्वालिटी मुझे काफी ज्यादा अच्छी लगी। कुछ कैमरा features की बात करें तो इस फोन में आप पोर्ट्रेट वीडियोस कैप्चर कर सकते हैं, मतलब कि वीडियो मोड में भी आपको इस तरीके से ब्लर इफेक्ट को ऐड करने का ऑप्शन मिलता है। मोर मोड्स के अंदर अगर आप जाएंगे तो आपको डुअल व्यू वीडियो मोड का ऑप्शन भी दिया गया है। अगर आप फ्रंट कैमरा, रियर कैमरा दोनों को एक साथ यूज करके वीडियो रिकॉर्ड करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। उसी के साथ यहाँ पर आपको प्रो मोड भी मिल जाता है, इसके अंदर सारी ऑप्शंस आपको मिल जाती हैं, हालांकि बहुत ही लिमिटेड है। अल्ट्रा वाइड कैमरा या फ्रंट कैमरा के लिए आप यूज नहीं कर सकते हैं, इवन वीडियोस के लिए भी इसको यूज नहीं कर सकते हैं। बाकी और भी बहुत सारी चीजें हैं जिसके बारे में हमने पूरी वीडियो में बात नहीं किया, जिसके ये फोन एक्चुअली एक थोड़ा डिफरेंट और नए डिजाइन के साथ भी आता है। इसमें आपको IP54 की रेटिंग भी मिलती है। इवन एक IR blaster इस फोन के अंदर आपको दिया गया है, सेकेंडरी नॉइस कैंसिलेशन माइक भी है। और अगर आप सिम स्लॉट की बात करें वहां पर भी आपको हाइब्रिड स्लॉट मिलता है, तो अगर आप एक सिम यूज करते हैं तो मेमोरी को भी एक्सपेंड कर सकते हैं। बाकी इस फोन के डिस्प्ले के ऊपर एक स्क्रीन प्रोटेक्शन आपको लगा हुआ मिलता है जब आप फोन को परचेस करते हैं, और इस फोन के बॉक्स में कवर भी अच्छी क्वालिटी का दिया गया है, उसको आप डेफिनेटली यूज कर सकते हैं। बाकी अगर आपको कुछ और जानना है इस फोन के बारे में तो नीचे कमेंट्स में बता दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर से कीजिएगा, और अगर आप ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।